अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel ServeTasty. आज हम बहुत ही मज़ेदार सी एक RECIPE बनाएंगे जो कि बनेगी लेफ़्ट ओवर अफ़गानी NAAN से। आप चाहे तो कोई भी NAAN से बना सकते हैं, पर यहाँ पर मेरे पास अफ़गानी NAAN बची हुई थी तो इससे मैं बनाऊँगी कुछ ये RECIPE. बहुत मज़ेदार बनती है। तो चलिए देखते हैं इसके लिए मैंने क्या लिया है। फर्स्ट स्टेप हमारा होगा चिकन स्टॉक प्रिपेयर करना, जिसके लिए आप देख सकते हैं कि मैंने किस तरीके के पीसेस लिए हैं। आप होल चिकन में से बोन बोन वाले पीसेस ले लीजिए, जिसमें गोश्त कम होता है ना, वो वाले पीसेस ले लीजिए और उससे हम बनाएंगे chicken stock. One and half litre पानी मैंने लिया है। इसमें हम डालेंगे एक छोटा सा कैरेट रफली चॉप्ड है, थोड़ी सी जिंजर रफली चॉप्ड, थोड़ा सा कैप्सिकम एंड एक पूरा गार्लिक का पॉट डालेंगे। साथ ही हम डालेंगे green chillies, five green chillies जिसको मैंने बीच से कट लगा लिया है। आपको स्टॉक जितना स्पाइसी बनाना है उत-, उतना आप मिर्ची डालिए और नमक और मिर्ची आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं गार्लिक को मैंने इस तरीके से कट लगाकर डाला है ताकि इसके गार्लिक के सारे जूसेस स्टॉक में आ जाएं। साथ ही हम डालेंगे एक टीस्पून हीप्ड सॉल्ट। बाद में हम पकने के बाद चेक कर लेंगे, चेक कर कर मिर्ची नमक जब हम ऐड कर सकते हैं। अच्छा चटपटा सा स्टॉक बनाना है हमें। देखिए ये वाली अफ़गानी NAAN है मेरे पास, ये मेरे पास बच गई थी तो हम इसे छोटे-छोटे क्यूब्स में कट कर देंगे और इसे हम करेंगे डीप फ्राई। देखिए आप देख सकते हैं कि मैंने इसे छोटे से क्यूब्स में कट कर लिया है। इसके बाद हम इसको डीप फ्राई करेंगे on a medium hot oil में। बहुत हॉट मत कीजिए ऑयल, मीडियम, मीडियम से थोड़ा ज़्यादा हॉट ऑयल हो सकता है आपका, क्योंकि हमें जैसे इसे क्रिस्पी करके ब्राउन बनाना है। बहुत ज़्यादा गर्म मत कीजिए वरना आपके ब्रेड जल जाएगी। डीप फ्राई करने के बाद हम इसे एक पेपर टॉवल पे निकाल लेंगे ताकि एक्सेस ऑयल निकल जाए। सारे पीसेस को हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे और हमारे पीसेस बन के रेडी हो गए, फ्राई होके रेडी हो गए हैं। अब हम जिसमें भी हमें सर्व करना है वो डिश लेंगे। मैंने पायरेक्स का एक छोटा सा डिश लिया है। इसमें हम सारे आपको जितने भी नीडेड है उतने NAAN के पीसेस डालिए। इसके ऊपर जो मैंने चिकन स्टॉक बनाया था, मैंने चिकन स्टॉक को 45 टू 50 मिनट्स पकाया था। इसके बाद आप उसके नमक एंड मिर्ची टेस्ट कर लीजिए अपने हिसाब से और अच्छा मज़ेदार मज़ेदार सा आप चिकन स्टॉक बनाइए, चटपटा सा, क्योंकि सारे फ्लेवर्स आपको ये डिश के चिकन स्टॉक से ही मिलेंगे। मैंने इतनी ब्रेड के लिए, जितनी ब्रेड मैंने डिश में डाला है उतनी ब्रेड के लिए मैंने हाफ लीटर चिकन स्टॉक डाला है। अच्छे से सोक कर देंगे उसको, डिप कर, डिप कर देंगे। इसके ऊपर हम डालेंगे योगर्ट, जितना भी नीडेड है। ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि हमें इतना ही डालना है, बल्कि आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा कर सकते हैं। योगर्ट डाल दीजिए। मुझे हाफ के जी से थोड़ा सा कम योगर्ट लगा है। और योगर्ट में मैंने कुछ भी नहीं मिलाया है नॉट इवन सॉल्ट और पानी भी मत मिलाइए थिक थिक योगर्ट ही हमें डालना है। इसके ऊपर थोड़ा सा चिली फ्लेक्स स्प्रिंकल कर देंगे, थोड़ा सा कोरिएंडर लीव स्प्रिंकल कर देंगे। आप चाहे तो ग्रीन चिलीज़ को बिल्कुल बारीक चॉप कर कर भी डाल सकते हैं, अगर स्पाइसी पसंद करते हो तो। मैंने साबित चिलीज ही डाल दिया है। इसके बाद हम इसे कवर करेंगे। कवर करके इसे हाफ एन आवर के लिए छोड़ देंगे ताकि आपके ब्रेड पीसेस सारे जो चिकन स्टॉक एंड योगर्ट के जो भी फ्लेवर्स है सारे एब्जॉर्ब कर लेंगे और बहुत ही मज़ेदार से बनेंगे। आप यकीन मानिए इतनी मज़ेदार सा यह डिश बनता है, एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए, बहुत मज़ेदार बनती है और आपकी अफ़गानी ब्रेड जो है ना वो ज़ाय भी नहीं जाएगी और यूज़ में आ जाएगी और बहुत ही मज़ेदार सी ये डिश बन जाती है। आप चाहे तो इसे सर्विंग टाइम पे थोड़ा सा चिकन स्टॉक एंड थोड़ा सा योगर्ट डालकर भी सर्व कर सकते हैं, पर यकीन मानिए किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं होगी। ये बहुत मज़ेदार मज़ेदार डिश बनती है, ज़रूर ट्राई कीजिए। RECIPE अच्छी लगे तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए ताकि आपको मेरी वीडियोस पहले देखने मिले। अल्लाह हाफिज़।